Hey what's up guys, welcome back once again, दो स्वानची कहानी जो explain करने जा रहे हैं उसका नाम है Maggie ये कहानी असल में दुनिया के अंद की है जब चारो और एक वाइरस फैल जाता है जिसे न जाने कितने लोग मर रहे हैं और कितने मरने वाले हैं सरकार बहुत कोशिश करती है कि कैसी विगर के इस बिमारी का क्यों निकाला जा सके लेकिन अभी तक उन्हें कुछ नहीं मिला है और इसी बीच हम एक Maggie नाम के लड़की को देखते हैं जो अपना घड छोड़कर बाहर चली जाती है बिना किसी को बताए अगली दिन जब उसके डाट सो कर उड़ते हैं तो वो अपनी बेटी को वहाँ पर ना पाकर बहुत ही जादा डर जाते हैं वो चारोवर उसे ढूणना शुरू करते हैं और तब ही डॉक्टर उसे एक वाट तक ले जाते हैं उसे बताते हैं कि इसे आर्मी वालों ने यहाँ पर लाकर आडमिट कर दिया है क्योंकि यह इंफेक्टेड हो चुकी है अब इसकी भूख भी मिटती जा रही है कुछ दिन इसकी भूख खतम हो जाएगी और फिर इसको भूख लगी कि इनसानी मास की और तब हमें इसे मजबूरन कॉरिंटीन करना होगा जॉन अपनी बेटी की ऐसी हाला देख कर सोच में पड़ जाता कि आखिर ऐसे कैसे हो गया दरसल जॉन एक अच्छा नामी इनसान होता है उसकी कई लोगों से जान पहचान होती है और इसी लिए उसने एक बड़े डॉक्टर से सिफारिश लगा कर उसकी बेटी को रिलीस कर दिया है लेकिन वो डॉक्टर उसे वौन करता है कि आपको इसका पूरा ध्यान रखना होगा क्योंकि कभी भी कुछ भी हो सकता है जब वो अंदर जाता है तो मैगी उसे देखकर रोना शुरू कर देती है और उसे माफी भी मांगती है कि वो बिना बताए घर से बाहर चली गई थी और उसके ऐसी हालत हो गई तो जॉन उसे बताता है कि उसने उसे हर जगा ढूडा लें फिर बेन नाम को उसके दोस ने उसे बताया कि तुम्हें आर्मी वालों ने यहाँ पर एड्मिट किया अब हम घर चलते हैं जहाँ बर तुम अच्छे से रहोगी शायद यहाँ पर काम करने वाले लोगों को उन लोगों ने मार दिया हो तभी माँ पर जॉन पहुचता है और मैगी को ढूडने लगता जो कि स्टोर के काफी अंदर जा चुकी थी अब वो उसे अवाज लगाता है कि तभी उस पर एक इंफेक्टेट परसन हमला कर देता और उसे मानने लग लेकिन जॉन सही समय पर एक रॉड उठा लेता और उससे उसका गला काट देता वो फॉरन मैगी को वहाँ से चलने को कहता है और यहाँ पर इने ऐसे खुले में नहीं घूमना चाहिए क्योंकि हर तरफ बस ऐसे यह इंफेक्टेट लोग भरे पड़े है अब घर जाने पर वो अपने छोटे भाई बॉबी से मिलती है जो उसे पूछता है कि क्या वो मनने वाली है तो वो कहती है कि नहीं तुम यह किसने खा? वो बताता है कि उसके स्कूल में एक बच्चा उसी तरह ही इंफेक्टेट हो गया था जिसके कुछ दिन बाद वो एक जानवर में बदल गया और उसे लोगों ने मार दिया क्या ऐसा कुछ उसके साथ भी होने वाला है? अब मैगी को जवाब नहीं देती है भीरी धीरे करके सभी अपने लोग उसे दूर हो जाएंगे क्योंकि वो एक जॉम्बी में बदल जाएगी और जैसे कि हर किसी के साथ होता है उसके बाद उसे भी मार दिया जाएगा या फिर बंद कर दिया जाएगा यहाँ पर सभी को उससे दिक्कत होती है लेकिन एक उसके डाड़ी थे जिने उसकी फिकर थी इसलिए वो उसके पास आकर उसे खाने के लिए पूछते हैं क्योंकि उसने सुबा से कुछ भी नहीं खाया लेकिन मैगी के दिमाग में वही सब चल रहा होता है इसलिए वो अपने डाड़ पर ही चिला देती है पर वो वहाँ से जाते नहीं है उसके पास आकर बैट जाते हैं और तब वो उनसे पूछते हैं और तब वो उनसे पूछती है कि आपने मुझे इतनी दिनों तक ढूंडा अगर इसी दुरान आपको कुछ हो जाता तो हम क्या करते हैं वो कहते हैं कि मैंने तुम्हारी मॉम से वादा किया था कि मैं तुम्हारी हमेशा रक्षा करूंगा और मैं उनसे किया हुआ वादा नहीं भार रहा हूँ पसंद नहीं आती और वो खाना यी छोड़ कर वहां से चली जाती और यह देखकर कारोलीन को गुरा लगता और अपनी गलती का हैसास होता है वो उसे माफी मांगती है और जौन से कहती है कि उसे ऐसे modified ओ सित्व रहे जा रा है वो अंदर ये अंदर को देखती है जो औरों को खा रहे थे इसी चक्कर में वो जूले से गिर भी जाती है और उसकी उंगलियों में वे चोट लग जाती है जब इस चीज कैरोलीन देखती है तो फॉरण उसके पास भागते वे आती है और उसे उठाने की कोशिश करती है और तभी उसके नजर उसक लेकिए वे एक चाकू से अपनी उसी उंगली को काट लेती है जिसमें उसे बहुत जादा दर्द होता और इसी चकर में वो फिर से घर से भागने लगती है लेकिन तभी उसके सामने दो लोग आ जाते हैं जो इन्फेक्टेट थे और ये उसी के पलोसी हुआ करते थे और उन् मैंगी को लेकर अंदर जाते हैं और तभी वहाँ पर पुलिस आती है जिसमें ऑफिसर क्लार्क होते हैं जो कि जॉन के काफी अच्छे दोस्त है वो से समझाते हैं कि तुम्हें पता है कि तुमारे पलोस वाले क्यों इन्फेक्टेट हो गए असल में उन्होंने अपनी आये हो तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा लाग समझ जाता है इसलिए वो चुपचाफ वाँ से चला जाता है अब जब रात में जॉन सो रहा होता है तो उससे कुछ आवाजे आती है जो कि में गेट से आ रही थी वो बाहर देखता है तो वहाँ पर बॉनी बैठी हुई जो कि उसकी पलोसन नहीं और आज जिन दो लोगों को जॉन ने मारा है वो उसी के हस्बेंट और बच्चे थे दरसल बॉनी इंफेक्टेड नहीं हुई लेकिन उसकी बेटी हो गई इसलिए वो सकॉर हस्बेंट दोनों ही रात में बारी बारी उसकी देख रेक करते थे लेक जॉन के पास इसके अलावा कोई भी आप्शन नहीं था इसलिए बॉनी भी उसे कुछ नहीं कहती अब कुछ समय के बाद वहां पर एंबुलेंस आती है और उनकी लाश को लेकर चली जाती है कहानी और आगे बढ़ती है और नेक्स डे उनके पास डॉक्टर बरलिन का कॉल जो जॉन से कहते हैं कि वो मैगी को लेकर चेक अप के लिए आजा जहां जाकर वो उसे खाव को देखते हैं जो कि अब फैलता जा रहा है और फिर वो उसकी कटी हुए उंगलों को भी देखते हैं तब मैगी कहती है कि उस दिन उसकी उंगलिया अजीब तरा से होने लगी थ इसलिए उसने डर के मारे उन्हें काट दिया पर डॉक्टर उसे समझाती है कि ऐसा कभी मत करना तुम अब ठीक हो रही है और तुम्हारी अंदर अब काफी सुधार भी आ रहा है लेकिन जॉन को पता था कि डॉक्टर जूट बोल रहा है इसलिए वो रोने लगता है और बाहर यह कि वो उसे कॉरिंटीन कर दे जहांपर उसका अच्छे से लाज होगा दूसरी चॉइस कि वो उसे अपने घर में ही रखे और वहाँ पर उसे वही दवाईयां दे जो कॉरिंटीन के टाइम पर दी जाती है लेकिन इसमें उसे बहुत ही जादा दर्ध होगा और ऐसे उसे तब तक करना होगा जब तक वो मर नहीं जाती है और तीस्ती और आखरी चॉइस यह है कि वो अभी इसी समय उसे मार दे जो कि वो कभी नहीं करेगा जॉन रोने लगता और वो तीनों ही चीजे नहीं कर सकता पर उसे कैसी भी कर कि अपनी बेटी की जान बचानी है इसलिए वो उसे लेकर सबसे पहले तो अपने घर जाता है अब इन सबसे मैगी को बहुत ज़्यादा चोट पहुची थी इसलिए वो पूरे रास्ते चुप चाप बैटी रहती है जो कि जौन देख रहा होता है और इसी वज़े से वो उसका पसंदीदा गानों को चलाना शुरू कर फिर से और वही सारे विज़न आने शुरू हो जाते हैं जिसकी वज़े से उसके नीन टूट जाती है वो नीचे अपने डाट के गराज में जाती है जहां पर वो खुद की कार को ठीक कर रहे थे वो दोनों ये एक दूसरे से काफी बाते करते हैं जिसमें जौन उसकी मौम क बारे में बहुत सी बाते बताता है जैसी कि वो दिखने में बहुत ही जादा खूबसूरत थी और तुम बिलकुल उनी पर गई हो क्योंकि तुम भी उनकी तरह स्ट्रॉंग हो उनका हमेशा से यही सपना था कि तुम एक अच्छी पाइलेट बनो लेकिन शायद ये किसमत को मन फायर कर रहे हैं जान हां कर देता है जिसके बाद हम मैगी के दोस्तों को देखते हैं जिसमें ट्रेट भी होता है वो भी उसी के तरह इंफेक्टेड था लेकिन फिर भी उसके दोस्त उसके साथ उसे अकेला नहीं शोड़ते हैं सब ही अपनी पुरानी यादों को शियर करन लेकिन तब तक बहुत देर हो गई ये सब सुनकर मैगी उसका होसला बलाती है और कहती है कि जिसकी किस्मत में जो लिखा हो वो होकर रहता है हम कुछ भी कर ले हम उसको बदल नहीं सकते ये बोलकर वो दोनों करीब आ जाते हैं और एक दूसरे को केस करते है अब कुछ देर में सूरज निकल आता है एली मैगी को उसके घर पर ड्रॉप कर दिती है लेकिन जाती वे वो उससे कहती है कि वो उसे नेक्स वीक मिलने के लिए जरूर आएगी और ये बताते समय वो रोना शुरू कर देती है और उसे गले से लगा लेती है उसे भी अच्छे से पता है कि मैगी के पास अब बहुत ही कम समय बचा है और यही हकीकत है वो जादा दिन सर्वाइव नहीं कर पाएगी जब वो घर पहुश कर खुद को मिरन में देखती है तो उसे पता चलता है कि उसका फेस अब धीरी धीरे करके चेंज हो रहा है उसकी दोनों आखे अफेडेड होने लगी है लेकिन वो अपने डाट को आवाज लगाती है और जौन अभी वहाँ पर मौझूद नहीं होता वो ड्रॉप लेने के लिए चली जाती है तब उसे पता चलता है कि किचन में कुछ बनी नहीं रहा है असल में वो खाने की खुचबू तो उसके अंदर से आ रही थी और ये लास्ट इस्ट के सिम्टम होते हैं वो उसे आई ड्रॉप ले जाकर दे देती है पर हम यहां पर कैरॉलीन के हाथों में एक शार्प कैची देखती है क्योंकि उसे डर था कि कहीं वो उसे ना खाले या फिर जॉंबी में ना बदल जाए यहां मैगी उसे दुबारा पूछती है कि क्या कुछ बन रहा है पर वो कुछ जबाब नहीं देती है और वहां से फौरण चली जाती है कुछ जिरबात मैगी के पास ट्रेट के डाट की कॉल आती है जो उसे कहते हैं कि ट्रेट ने खुद को कमरे में बंद कर लिया उसे उसकी मदद चाहिए तो मैगी फौरण उसके घर जाती है और उसे बात करने की कोशिश करती है उसे गेट खोलने की कोशिश करती है तो उसके डाट परशान हो रहे थे लेगिन वो कहता है कि उसे अपने डाट में से खाने की खुश भी आ रही है इसलिए वो बाहर नहीं आ सकता और मैं कॉरंटीन नहीं होना चाहता यहां हम उसकी situation को देखते हैं जिसमें उसकी आखे पूरी तरह से काली हो चुकी है उसका खून भी काला हो गया है जो कि उसकी नसों से visible हो रहा है और यह सब last stage आने पर होता है अब मैगी उसे बहुत समझाती है कि एतने पे वहाँ पर कुछ officer आ जाते हैं उसे quarantine center ले जाने के लिए आये थे वो उसे gate खोलने के लिए बोलते हैं पर वो ऐसा नहीं करता और उन्हें मजबूरन gate को तोलना पड़ता है और उसे जबरदस्ती पकड़ कर वो ले जाते हैं ये सम मैगी देखकर बहुत ही जादा ड़ जाती है और रोने लगती है क्योंकि उसे पता था कि आने वाले समय में उसके साथ भी यही सब होने वाला है उसे अपने दोस्त के लिए बहुत बुरा लगता है लेकिन दोस्तों अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया तो उसके डाड भी इंफेक्टेड हो सकती कहानी आगे बढ़ती है जमैगी घर आती है तो उसे जंगल से किसी की आवाज आ रही थी वो अपने डाड की बंदूक लेकर फॉरण उसके पास जाती है तो वहाँ उसे भीडिया देखता है जिसे किसी ने केज में बंद करा था कुछ समय बीच जाता और वो वाबस आती है तो उसके मॉम डाड उसकी ऐसी हाला देखकर बहुत ज़ादा डड़ जाते हैं उसके पूरे मूँ पर खून लगा हुआ था वो तेज तेज चिला रही थी कैरोलीन जॉन से कहती है कि फोरण इसे कॉरेंटीन कर देना चाहिए लेगिन वह ऐसा नहीं करेगा वो उससे सबसे पहले शान करवाता और फिर पूछता है कि क्या हुआ वो बताती है कि उसे जंगल में एक भीडिया दिखा पहले तो उसे फ्री करने की वो सोच रही थी लेगिन फिर उसे उसके अंदर से खाने की खुझडू आने लगी इसलिए उसने उसे मार कर खा लिया ये बताते हैं वो रोने लगती है और उसके डैड ये सुनकर भी रोने लगते है और उसे फोरण सभालते है जॉन उस भीडिया के पास जाता और उसे पूरी तरह से मार देता है ताकि वो जॉम्बी ना बन जा अब इन सब चीजों से कैरोलीन बहुत ही जादा डिस्टर्ब हो चुकी थी इसलिए वो अगले दिन जॉन से कहती है कि उन्हें मैगी को पुलिस के हवाले कर देना चाहिए जो कि उसे यहां से ले जाएंगे लेकिन जॉन अभी नहीं मानता वो अपनी बेटी को ऐसे मन्य के लिए तो छोड़ नहीं सकता तो कैरोलीन गुसा हो जाती है और फैसला करती है कि अब वो इस घर में तभी आएगी जब मैगी जा चुकी होगी इसलिए अब यहां पर जॉन और मैगी दोनों ही अकेले बचते हैं जॉन रात भर बहुत सोचता है कि क्या उसे मैगी को जाने देना चाहिए और उसका बार बार उसे अपनी वाइफ से किया हुआ वादा याद आता है जिसकी वज़े से वो रुक जाता है अगले दिन दो आफिसर उसके घर पर आते हैं जो मैगी को देखना चाहती थे लेकिन जॉन उन्हें अंदर जाने से मना करता है और फिर उन दोनों के बीच में हाता पाई होने लगती है और तब ही दूसरा वाल आफिसर उस पर बंदूक तान देता है और इसी समय मैगी वहाँ पर खड़ी हो जाती है जो कि पहले से काफी बहतर थी और ये देखकर वो दोनों आफिसर पीछे हट जाते हैं कहती हैं कि हम फिर से वापस आएंगे अगले हफ़ते तब तक तुम्हारे पास समय है अब जान मैगी को ले कर उसकी मॉम के गार्डिन में जाता है और उसे बताता है कि ये उसकी मॉम की आखरी निशानी है जिसे मैंने सम्हाल कर रखा हुआ है तब ही मैगी उसे देखकर रोने लगती है और अपने डायट से कहती है कि अगर वो जॉम्बी बन गई तो उसे मार देना क्योंकि वो किसी और को तकलीफ नहीं दे सकती उन्हें खा कर अब ये सुनकर जान भी रोने लगता और इसके साथ वो उसे एक सलावी देते हैं कि तुम्हें इस पिल की नहीं बल्कि एक बुलट की जरुत है ये पिल उसे हर रोज तलपाएगी और गोली उसे एक दिन में दर्थ खतम कर देगी बाकी चॉइस तुम्हारी है जॉन घर जाता तो देखता है कि मेंगी जमीन पर लेटी हुई है वो डर जाता और फॉरण इसके पास जाकर उसे उठानी की कोशिश करता है लेकिन तब ही वो उसे काटनी के लिए आगे बलती है जॉन उसे याद दिलाता है कि वो उसका डाड है तब जाकर वो शान्त होती है और फिर वो उसे उन दवाईयों को खिला कर सुला देता है और खुद उसके पास बैट कर पूरी रात पहरेदारी देता है लेकिन दोस्तों सुबह उसकी आँख लग जाती है और यहां मेंगी को उसकी लास्ट स्टेश पर देखते है जहां पर वो पूरी तरह से जॉम्बी में बदल चुकी है उसका शरीर पूरा काला पड़ गया है वो जॉन के पास जाती है और उसे सूंती है उसे खानी ही वाली होती है लेकिन तभी वो रुक जाती है उसके अंदर अभी भी इंसानियत कहीं ने कहीं जिन्दा थी वो अपने डाइट के सर को चूमती है और वहां से बाहर आ जाती है यहां से वो सीधा छट पर आ जाती है और वहां खड़े होकर अपने उन दिनों को याद करने लगती है जो उसने अपने बच्पन में अपने मॉम डायड अपने छोटे भाईयों के साथ बिताये थे अगले ही पल हम देखते हैं कि उसकी आँख काली हो चुकी है मतलब अब समय आ गया है और इसी पल वो कूद कर खुद की जान ले लेती है उसकी खुबसूरत जिन्दगी के साथ साथ इस दर्भरी कहानी का भी यहीं परंथ हो जाता है बल दोस्तों ये कहानी हमें दिखाती है कि जब कोई हमारा अपना हमसे धीरी धीरे करके दूर जाता है तो कैसा लगता है और ऐसा ही कुछ हाल कोविट के समय हुआ था जब बहुत सारे लोगों ने अपने परिवार को खो दिया वो अकेले हो गए वेला आपको कहानी कैसी लगी निचे कॉमेंट करके ज़रूर बताएगा मिलते हैं अगले वीडियो में पीस आओ